धन्-धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा धन्-धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा धन्-धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा हे MS जी आप जी से अर्दास है कि हमारे MS जी संद गुरुमीत राम रहीम सिंग जी इंसां हमारे गुरु हम सब के बीच देह रूप में जल्दी से जल्दी आएं और हमें अर्बो गुना खुशियां बक्षें जी धन्-धन सत्य गूरु तेरा ही आसरा सत्संग वही होता है यहां आने से इनसान को सोजी आए समझाए यहां आने से उसका जमीर जाग जाए यहां आने से उसे सच का पता चले रजो तमो सतो यह गुण है सच और जूट गुणों में आ जाता है लेकिन यहां जिस सच की बात कर रहे हैं वो सच ओम हरी अल्ला वही गुरु गौड है वो एक ऐसा सच जो जान ले जो उसे मान ले उसके जन्मों जन्मों की पाप कर जाते हैं उसकी आत्मा पाक पवित्र हो जाती है और वो मालिक की द्या में रहमत के लाइक बन दे चले जाते हैं तो सच भगवान है अल्ला वही गुरु राम है और उस सच से जुड़ना सिर्फ इनसान की फिदरत में लिखा है इनसान ही एक ऐसा सरीर है जिसमें प्रभू का आना पॉसिबल है संभव है जो प्रभू का नाम जपे भगवान का नाम जपे तो वो कणकण में जर्य जर्य में नजराते हैं इनसान की पाप करम कड़ जाते हैं जन्मों जन्मों की मैल दुल जाती है और वो इस काबिल बन जाता है कि उसके दिल और दिमाग में मालिक की द्यामेर रहमत के नजारे मिलने शुरू हो जाते हैं कितना भी इनसान ग्यानवान बन जाए, कितना भी छोटा या बड़ा बन जाए जब तक वो खुद पवित्र नहीं होता, वो खोखला है ग्यान अच्छा है, पर उस पे चला जाए, तब ही ग्यान का मुल्या पड़ता है हम यह नहीं कहते कि ग्यान रखना कोई गलत जितना ज्यादा ग्यान हो, उतना ही अच्छा, पर जितना ज्यादा उस ग्यान के उपर चला जाए, वो सबसे अच्छा कर्म जोगी और ग्यान जोगी, जब तक इनसान नहीं बनता, वो खोखला रहता है सिर्फ कर्म करना जानते हो किसी पसु की गर्दन मरोड़ दी किसी पक्षी को मार दिया ये भी कर्म है लेकिन ग्यान नहीं है तो ये पाप कर्म हो गए किसी के हाथ से निवाडा छेन लिया किसी को तड़पाया किसी को दुखी किया हार टाइम किसी को तंग करते रहे ये भी कर्म है लेकिन ये बाप कर्म है इसलिए कर्म योगी के साथ साथ ग्यान योगी होना अतियावशक है जब तक इनसान ग्यान योगी नहीं बनता तब तक मालिक की किरपा पात्र नहीं बना जा सकता देश विदेश की तमाम ख़परों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें सच कहूं और बेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपदेट सबसे पहले